नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे बाजार की। बाजार में आपको कौन सा STOCK सबसे पहले खरीदना चाहिए, अगर आप एक बिगिनर हो तो कौन सा STOCK आपके लिए बेनिफिशियल हो सकता है, कौन सा STOCK खरीद कर आप प्रॉफिट कमा सकते हो, उसी पे हम डिस्कशन करेंगे। मैं आपको ढेर सारे स्टॉक्स की लिस्ट भी बताऊंगा। उससे पहले एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बताना चाहूँगा। देखिए, ये वीडियो एजुकेशनल है, बहुत ही बेसिक है, तो हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग ऐसे देख रहे हों जिनको स्टॉक मार्केट के बारे में जानकारी हो और आपको बेसिक लगे, तो थोड़ा सा आपसे मैं कहूँगा कि आप थोड़ा सा कोऑपरेट करिएगा, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो अभी बेसिक से सीख रहे हैं, उनको सख्त ज़रूरत है इस चीज़ की। ठीक, तो चलिए, मैंने आपको बताया था कि स्टॉक मार्केट में जब कंपनी कोई आती है, वो पैसा लेती है, हम आपसे पैसा लेती है, उस पैसे को इन्वेस्ट करती है अपने बिजनेस में। ठीक है, याद रखिएगा, वो कंपनी हमसे पैसा उठाकर बिजनेस में अपने इन्वेस्ट करती है। बहुत सारे तरीके होते हैं इन्वेस्टमेंट के। कभी कर्जा कम करना हुआ तो वो भी एक तरीके से इन्वेस्टमेंट ही है कि हम अपने कर्जे को कम कर रहे हैं, जो पैसा बचेगा वो अपने बिजनेस में लगाकर अपने बिजनेस को ग्रो करेंगे, या डायरेक्टली अपनी कंपनी में लगा रहे हैं, या कोई और दूसरी कंपनी खरीद रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कोई नया प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, कोई कोई नई नई मशीन खरीद रहे हैं, या नए लोगों को अपनी कंपनी में नौकरी दे रहे हैं, ठीक से काम काज हो पाए। तो ये सारी चीज़ें उपयोग करती हैं कंपनियां जब हमसे पैसा लेती हैं और अपने बिजनेसेस में लगाती हैं। और हम जब उनको पैसा देते हैं, हम कहते हैं कि हमने इन्वेस्टमेंट किया है। अब इन्वेस्टमेंट हमने एक कंपनी में किया है, यानी कि एक ब्रांड में हमने इन्वेस्टमेंट किया है। अब ये ब्रांड की वैल्यू क्या है ये हम कैसे समझेंगे, यहीं से शुरुआत होती है हमारे इन्वेस्टमेंट जर्नी की। अब ब्रांड की वैल्यू समझने के लिए हमको थोड़ी सी अपनी वैल्यू पे आना होगा। अपनी वैल्यू क्या, देखो, हम आप सब कुछ ना कुछ पढ़ाई ज़रूर किए होते हैं, या अगर हम कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो भी हम एक फील्ड से ज़्यादा लगाव रखते हैं। जैसे कि मान लेता हूँ कि मैंने कुछ नहीं पढ़ाई की है, लेकिन मुझे मोबाइल फ़ोन्स में बहुत इंटरेस्ट रहता है, तो मैं कोशिश यही करूँगा कि अगर मैं कोई बिजनेस करूँ तो मोबाइल फ़ोन वाला बिजनेस करूँ। ठीक है, अब अगर मोबाइल फ़ोन का बिजनेस करना है तो उसकी कोई कंपनी बाज़ार में लिस्टेड है या नहीं, ये मैं ढूंढूंगा, और अगर है तो मैं उस बिजनेस में पैसा लगा दूंगा। मुझे कुछ नहीं करना पड़ा, मैंने उस बिजनेस को पैसा दिया, अगर वो बिजनेस ग्रो करेगा आने वाले समय में तो फिर हमारा पैसा भी बढ़ेगा और वो हमको प्रॉफिट देकर जाएगा। ठीक है, अब प्रॉफिट हमको कब मिलेगा, जब बिजनेस ग्रो करेगा। अब बिजनेस ग्रो कब करेगा, याद रखिएगा, जब उस बिजनेस की डिमांड होगी। ये सब चीज़ें मैंने आपको पहले बताई हुई हैं। अब जैसे कि कोई बच्चा हुआ अठारह बीस साल का अभी हुआ है, वो जब पंद्रह सोलह या दस बारह साल का था तो उसको चॉकलेट्स बहुत पसंद थी। और कौन सी चॉकलेट पसंद थी, कोई एक कंपनी की, एन नाम से कौन सी कंपनी आप नीचे बताइएगा, और इतना अच्छा ब्रांड है ये, हम आप सब जानते हैं। अब यही कंपनी हमारे लिए नूडल्स भी बनाती है, और नूडल्स इनके कितने फेमस हैं हम सब जानते हैं। अब आप सोचिए कि आप कौन सी कंपनी खरीदने जा रहे हो, इसके लिए आपको अपने बैक ऑफ द माइंड एक चीज़ सोचना है कि मैं एक ब्रांड चूज़ करने जा रहा हूँ जिस ब्रांड को मैं खुद अभी नहीं खड़ा कर सकता। हो सकता है कि हमारे पास अभी पैसा ना हो या समय ना हो, हम कुछ और काम कर रहे हों, लेकिन हमको उस ब्रांड में इंटरेस्ट है, उस ब्रांड की बनाई हुई चीज़ों में इंटरेस्ट है, ठीक है, या फिर उस टाइप के बिजनेसेस में इंटरेस्ट है। जैसे कि किसी बच्चे को बाइक में बहुत इंटरेस्ट होता है तो वो बाइक बनाने वाली कंपनी का शेयर खरीदेगा ना। अब किसी को अगर नूडल्स में इंटरेस्ट है तो वो नूडल वाली कंपनी खरीदेगा, किसी को चॉकलेट में इंटरेस्ट है चॉकलेट वाली खरीदेगा, ठीक। अब ये सारी चीज़ें हो गई। किसी को कार में इंटरेस्ट है तो कार वाली खरीदे, लैपटॉप में इंटरेस्ट है, मोबाइल में इंटरेस्ट है, या कुछ भी, ढेर सारे सेगमेंट्स हैं। जैसे कि अगर आप सोचोगे कि मैं अपना खुद का पेट्रोल पंप खोल लेता तो भाई ढेर सारे स्टॉक्स अवेलेबल हैं पेट्रोल पंप वाले, आप उनके स्टॉक्स को खरीद लो और वहाँ से आप अपना प्रॉफिट जनरेट करो, मतलब आपका स्टॉक आगे बढ़ेगा। अगर आपको लगता है आने वाले समय में वो कंपनियाँ अच्छा करेंगी तो ऑफकोर्स सी बात है उनका शेयर भी अच्छा परफॉर्म अच्छा परफॉर्म करेगा। यहीं से शुरू होता है एक सफ़र जो इन्वेस्टमेंट जर्नी का होता है स्टॉक मार्केट में, कि हम अपनी कंपनी खुद से चूज करते हैं कि हमको किस कंपनी में पैसा लगाना है, क्योंकि इस बाज़ार में पाँच हज़ार से ज़्यादा कंपनियां लिस्टेड हैं। पाँच हज़ार से ज़्यादा कंपनियों का मतलब आप एक बार सोच कर देखिए कि आपको पाँच हज़ार में से मैं मान लेता हूं कि केवल एक हज़ार अलग-अलग टाइप के बिजनेस करते होंगे। अलग-अलग टाइप में से मैं अगर शुद्ध अलग कर दूं, मतलब कैटेगरी वाइज ही अगर मैं अलग करना चाहूँ तो कम से कम पचास कैटेगरी के आपको बिजनेसेस तो मिलेंगे ही। पचास कैटेगरी में आपको पाँच हज़ार तरीके की कंपनियाँ मिल रही हैं, तो आपके पास ऑप्शन भी होगा कि आप ज़्यादा अच्छी वाली को चूज करना चाहते हो या थोड़ा सा सस्ती वाले को चूज करना चाहते हो। ढेर सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि जो कंपनी थोड़ा कम अच्छा परफॉर्म करती है उसका शेयर सस्ता होता है। अब शेयर प्राइस कैसे डिसाइड होता है वो कभी और, लेकिन अभी मैं आपको ये पाँच हज़ार कंपनियों की बात नहीं करूँगा। इन पाँच हज़ार में से मैं पाँच सौ कंपनियों की बात करूँगा, टॉप फाइव हंड्रेड कंपनियों की बात करूँगा, और उसमें से आपको चूज करना होगा कि आप कौन सा स्टॉक चूज करोगे। अगर आपको जानना है कि कौन से BEST STOCK होते हैं तो आप दूसरे वाले चैनल को विजिट कर सकते हैं। अभी तक मैंने आपको बताया कि आपको जब भी किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है और अपना पहला स्टॉक चूज करना है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, कौन से स्टॉक में आपको पैसा लगाना चाहिए, तो आप ढूंढ लीजिए कि जो भी चीज़ में आपको इंटरेस्ट हो आप वही चीज़ का स्टॉक खरीदने जा रहे हो स्टॉक मार्केट में, और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका स्टॉक मार्केट में अवेलेबल होगा जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करना चाहते हो, जिस भी कैटेगरी में आप पैसा डालना चाहते हो। ठीक, अभी पैसा डालने से पहले एक और चीज़ आप देखना चाहोगे कि उस ब्रांड की मतलब रियल वैल्यू क्या है। रियल वैल्यू का मतलब मैं कह रहा हूँ प्रमोटर और ग्रुप, किस ग्रुप की कंपनी है, किस प्रमोटर की कंपनी है, ये सब बातें भी मैं बाद में करूंगा। जैसे आप अक्सर सुनते होंगे नाम बड़े-बड़े उद्योगपतियों के, तो आप उनकी कंपनियों में जाना चाहते हो या किसी छोटी कंपनी में जाना चाहते हो, ये सब आपके ऊपर डिपेंड करेगा। मैं जो समझा रहा हूँ थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, लेकिन मैं जो बेसिक चीज़ें आपको बता रहा हूँ ना, इन्वेस्टमेंट का क्रक्स यहीं से निकल कर आता है। अगर आपने ये माइंडसेट बना लिया तो आप एक अच्छे इन्वेस्टर बन के ही रहोगे, क्योंकि आपको जिस चीज़ में भरोसा है, आप जिस चीज़ को आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हो या फिर देखते हो कि आज से पाँच साल बाद, दस साल बाद ये चीज़ आगे जाएगी ही जाएगी, और अगर वो जाती है तो यकीन मानिए आपको जो कॉन्फिडेंस मिलेगा वो कोई टीवी वाला, कोई एक्सपर्ट, कोई और नहीं दे सकता आपको। तो ऐसे ही आपको कंपनियां चूज करनी होती हैं। चलिए मैं आपको टॉप 500 कंपनियों से मिलवाता हूं और उनमें से आपको बताऊंगा। जैसे कि कुछ लोग होते हैं कि उनको अलग-अलग सेक्टर की कंपनियों में अलग-अलग तरीके से पैसा लगाना होता है, वो भी चीज़ें होती हैं। लेकिन पहला STOCK चूज़ करने के लिए मैंने आपको टॉप 500 कंपनियों की लिस्ट यहाँ पर दी हुई है। अब इनमें से आपको चूज़ करना है आप कौन सी कंपनी पे भरोसा करोगे, कौन सी कंपनी को आप चूज़ करोगे। जैसे कि अगर शुरू से देखा जाए तो थ्री एम इंडिया लिमिटेड को हटा दीजिए, हम इसको अभी नहीं समझना चाहते। आप ए नाम से शुरू, शुरू कीजिए, ए बी बी इंडिया लिमिटेड क्या करती है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की कंपनी है। आपके लिए सेक्टर्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, कंपनी का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देखते चलिए। अब देखिए केमिकल्स बनाती है आरती इंडस्ट्रीज, मेडिकल सेक्टर की है। अब सोचिए ये, ये केमिकल बनाती है आरती इंडस्ट्रीज, आरती ड्रग्स क्या करती है, ये फार्मा सेक्टर की है। सोच कर देखिए A U small finance bank, अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में इंटरेस्ट है तो फाइनेंशियल सर्विस वाला STOCK आप उठाइए, A U small finance bank. अब ये स्टॉक्स आपको देखने के लिए हैं, ऐसा नहीं कि आप इनको तुरंत जाकर खरीद लोगे। अब अगली बात आती है कंपैरिजन की। दो स्टॉक्स में कैसे कंपैरिजन किया जाता है वो कभी और अलग वीडियो में मैं बताऊंगा। आपको स्टॉक्स की लिस्ट मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, आप देखते चलिए। अगर आप लोग कहेंगे मैं इसका पीडीएफ भी आपको दे दूंगा नीचे, आप देखते चलिए। ए नाम से कितनी कंपनियां हैं आप ढूंढ कर ढूंढते रह जाएंगे। और सबसे अच्छी बात आपके लिए क्या लिखी हुई है कि यहाँ पर कंपनी का नाम लिखा है और इधर कंपनी का सेक्टर लिखा है, किस सेक्टर से बिलोंग करती है। जैसे कि आलोक इंडस्ट्रीज टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है, एल्किल अमाइंस केमिकल्स लिमिटेड कहाँ से, केमिकल से बिलोंग करती है, एल्कम लैबोरेटरीज फार्मा सेक्टर से, एलम्बिक फार्मा फार्मा से। अब अपोलो टायर्स आपकी बाइक में या कार में टायर लगते होंगे, ऑटोमोबाइल सेक्टर से बिलोंग करती है। अशोक लेलैंड नाम तो सुना ही होगा आपने। कंपनियों का नाम ऐसे देखते चलिए। एक्सिस बैंक पता है आपको क्या करती है, B E M L, B S C limited, B S C limited कौन सा STOCK है पता है आपको, सेंसेक्स वाला अपना, तो कितना अच्छा STOCK है आप ये भी देख लीजिए। बजाज की गाड़ियाँ आपको पसंद होंगी, पल्सर वगैरह, तो देख लीजिए बजाज का भी STOCK बाजार में लिस्टेड है। अब और नीचे चलते हैं, बाल कृष्-, बाल कृष्णा इंडस्ट्रीज, बी के टी टायर्स आपने सुना होगा, ऑटोमोबाइल सेक्टर की ये भी बहुत बेहतरीन कंपनी है। बजाज होल्डिंग्स, बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, आप कार्ड वगैरह यूज करते होंगे, ये सब कंपनियाँ हैं, ठीक है। फिर बंधन बैंक आ गया, बैंक ऑफ बड़ौदा, ये सरकारी बैंक आ गया, बैंक ऑफ इंडिया, देख रहे हैं कितने अच्छे अच्छे बैंक हैं, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, बाटा। अब बाटा कौन नहीं नाम सुना है। अब सोचो कि हम जो सेक्टर सोचे भी नहीं होते हैं वो भी कंपनियां हमको यहाँ पर मिलती हैं। अब बाटा इंडिया लिमिटेड आप में से कौन नहीं जानता होगा, समझ रहे हैं। अब बर्जर पेंट अक्सर आपने नाम सुना होगा, भारत फोर्ज, क्या इन, मतलब सोच कर देखिए क्या क्या बनाने वाली कंपनियां अवेलेबल हैं। हम सब की सोच हो सकता है कि एक समय के लिए लिमिटेड हो, लेकिन जब ये नाम हम देखेंगे तो हमको ऐसी ऐसी कंपनियां मिल जाएंगी जो हम एक बार के लिए सोचे भी नहीं होंगे कि हम इसमें बिजनेस कर सकते हैं या ऐसे बिजनेसेस में हम अपना पैसा लगा सकते हैं। भारत फोर्ज नाम देख रहे हैं। उसके बाद मैंने पेट्रोल पंप की बात की थी, बी पी सी एल आपको मिल रहा है, भेल जैसे स्टॉक्स आपको मिल रहे हैं, समझ रहे हैं। इसमें बहुत सारे स्टॉक्स सरकारी होंगे, बहुत से स्टॉक्स होंगे जो प्राइवेट होंगे। अब भारती एयरटेल आप सिम यूज करते ही होगे, बायोकॉन कितना, कितनी बेहतरीन फार्मा की कंपनी है, ठीक। बिरला सॉफ्ट लिमिटेड कितनी बढ़िया आईटी सेक्टर की कंपनी है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो हमको मिलेगा ब्लू स्टार। मैं सारी कंपनियों का नाम नहीं, नहीं ले रहा हूँ, बस आपको एक रिलेशन दे रहा हूँ कि आप कैसे कंपनियों को ढूंढ सकते हो, ठीक है। ब्लू स्टार कितनी बढ़िया, बढ़िया इक्विपमेंट्स बनाती है हमारे लिए, हम जो यूज़ करते हैं अपने घरों में या फिर ऑफिसेस में या फिर बड़े-बड़े कामों में यूज किया जाता है।
ये गुड्स सेक्टर की कंपनी है, क्या काम करती है, हमको फ्रिज वगैरह बना कर देती है ना, एसी वगैरह। ब्लू डार्ट कुरियर आपने यूज ही किया होगा, समझ रहे हैं। बॉम्बे बर्मा कपड़े वगैरह बनाती है, कंज्यूमर गुड्स सेगमेंट में आती है। बॉम्बे डाइंग क्या करती है, बॉश नाम नहीं सुना तो क्या किया भाई, बॉश का नाम आपने नहीं सुना। मैं यहाँ पर आपको ये नहीं बता रहा हूँ जिन कंपनियों का नाम मैं ले रहा हूँ वो कंपनियाँ पैसा लगाने के लिए अच्छी हैं, उसके लिए इस सेपरेट वीडियो मैं दूसरे वाले चैनल पर डाल दूंगा कि इन टॉप 500 में से आपको कौन सी कंपनियों में पैसा लगाना चाहिए। लेकिन आपको अपनी रिसर्च भी करनी होगी। मैं आपको एक मतलब पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूं कि आप कंपनियों को कैसे ढूंढ सकते हो, ठीक है। अभी चलते हैं बॉश के बाद आपको एक कंपनी दिखेगी ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कौन नहीं जानता इस कंपनी को। आप एक बिस्किट वाली कंपनी जो कुछ भी मतलब आप खाते होगे, अगर ब्रिटानिया के प्रोडक्ट्स आप नहीं खाए हो तो क्या खाए हो। इंडिया में रहकर आपने ब्रिटानिया नहीं खाया, क्या खाया। अब अगर आपको ब्रिटानिया के प्रोडक्ट्स पसंद हैं और आप ब्रिटानिया का शेयर नहीं ले रहे हो तो सोचो कि आप क्या गलती कर रहे हो। गलती कर रहे हो ना, तो आपको ऐसे ही शेयर्स ढूंढने चाहिए और ऐसे शेयर्स आपके लिए हमेशा अवेलेबल होते हैं। क्रिसिल कितना बढ़िया रेटिंग एजेंसी है, अगर आप फाइनेंस से जुड़े हुए होगे तो आपको पता होगा क्रिसिल की इंपॉर्टेंस क्या है, केयर रेटिंग्स की इंपॉर्टेंस क्या है। कैडिला हेल्थ केयर कौन नहीं नाम सुना है। केनरा बैंक हम आप सब यूज ही करते होंगे। कैनफिन ये भी फाइनेंशियल सर्विस का कितना बढ़िया STOCK है, आप ढूंढ कर देखिए, ऐसे ऐसे स्टॉक्स आपको मिलेंगे। कैस्ट्रॉल इंडिया, अगर आप बाइक चलाते हो तो, ट्रक चलाते हो तो, कार चलाते हो तो ये STOCK तो आप जानते ही होगे, ठीक। इस कंपनी को मतलब मैं कह रहा हूँ आप जानते ही होगे। सीएट को आप, आप और हम कैसे नहीं जानेंगे सीएट को, इतने अच्छे अच्छे एड्स ये करते हैं। खैर उसका भी STOCK आप ले सकते हो। CBI central bank of India है, वो वाला सीबीआई नहीं। फिर सीडीएसएल, जहाँ पर हम आप शेयर्स खरीदते हैं, याद है पहली वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि सीडीएसएल क्या करता है, आपके हमारे शेयर्स को अपने पास रखता है। तो सीडीएसएल के भी शेयर्स, शेयर्स अवेलेबल हैं बाजार में खरीदने के लिए। अगर आपको लगता है कि आपको ये बिजनेस प्रॉफिट दे सकता है, आप इसको खरीदिए। सेंचुरी टेक्सटाइल देख रहे हैं कितनी बढ़िया कंपनी है। उसके बाद सिप्ला देख लीजिए, कितनी अच्छी अच्छी कंपनियां आपके लिए अवेलेबल हैं। और मैं उन्हीं कंपनियों के नाम ले रहा हूं जि-, जिनको हम आप कभी ना कभी सुने हुए हैं, कम से कम मैं सुना हूं, हो सकता है आप भी मुझसे रिलेट कर पा रहे हो। सिप्ला हमने नाम सुना है, city union bank, coal India नाम सुना है, कोचिन शिपयार्ड हमने नाम सुना है। आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है कि बाज़ार में ना हो, तब भी आप जितनी कंपनियां मैं बता रहा हूँ उसमें से 10 20 50 के तो नाम सुने होंगे। बस उन्हीं में आपको पैसा लगाना है, ऐसा नहीं तुरंत जाकर खरीद लो, नहीं। उसके बाद रियल बात आती है कि किस प्राइस पे लगाना है, क्योंकि कोई भी चीज़ जब हम आप लेने जाते हैं बाज़ार में तो हमको सस्ता और महंगा दो चीज़ दिखती है। जब STOCK सस्ता अवेलेबल हो तभी लेना चाहिए। अभी नाम मैं बता रहा हूँ आपको, ढूंढते चलिएगा। आपको कोलगेट यूज करते हैं ना पेस्ट, तो कितना बढ़िया STOCK ये भी आपके लिए बाज़ार में अवेलेबल है, आप कोलगेट कंपनी में पैसा लगा सकते हो। देख रहे हैं अगर आप कहीं, अ, मतलब साउथ वगैरह में रहते होंगे या फिर बड़े-बड़े शहरों में रहते होंगे तो आपको डीसीबी बैंक, डी डीसीबी बैंक दिखा जरूर होगा। डीसीएम श्रीराम लिमिटेड कितनी बढ़िया कंपनी ये भी है। डाबर, इसकी तो बात ही क्या करें, च्यवनप्राश वगैरह, समझ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। और धनी सर्विसेज, ये आपने हाँ ज़रूर इसका ऐप यूज़ किया होगा या आपके आसपास फ्रेंड्स वगैरह ज़रूर इसका ऐप यूज़ किए होंगे। फिर आती है कंपनी डिश टीवी, ये भी देखिए बढ़िया कंपनी है, इसके भी शेयर्स अवेलेबल हैं। डॉक्टर लाल पैथ लैब्स, अगर आप कोरोना <laughs> भगवान न करे या ऊपर वाला कभी ऐसा ना करे कि कोरोना की जांच वगैरह कुछ हुई हो, लेकिन डॉक्टर लाल, लाल पैथ लैब्स कितनी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इस कंपनी ने, कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इस मतलब पैंडेमिक में, आप हम सब समझ सकते हैं। डिक्सन टेक कितनी बढ़िया ये भी कंपनी है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ईडलवाइस, अगर आप फाइनेंस मार्केट से जुड़े हो तो ये कंपनी आप जानते होंगे। आइसर मोटर्स, रॉयल इनफील्ड आप, आप में से बहुत सारे लोगों ने चलाई होगी, इसी कंपनी का प्रोडक्ट है वो। ट्रैक्टर इनके बहुत अच्छे आते हैं। एलगी इक्विपमेंट्स, ये इस कंपनी की बात मैंने कुछ दिन पहले अपने दूसरे चैनल पे की थी, ये भी कंपनी बहुत बेहतरीन है, आप इसके बारे में सोच सकते हो। इमामी, जी हाँ, ये लिस्ट बहुत लंबी है, मैं आपको 500 स्टॉक्स अब नहीं आगे जा सकता, वीडियो फालतू की लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं आपको एक लिस्ट दे रहा हूँ कि आप देख लीजिए गोदरेज कंपनी की कितने, कितनी मतलब गोदरेज ग्रुप की कितनी बढ़िया कंपनी है, जिलेट कितनी बढ़िया कंपनी है। आप आगे बढ़ते जाइए, कुछ ना कुछ आपको जरूर मिल जाएगा। H P C L, Hindustan petroleum के आपने पेट्रोल पंप्स देखे होंगे। आदित्य बिरला ग्रुप का हिंडाल्को इंडस्ट्रीज, मतलब मेटल सेगमेंट की कंपनी है। आईसीआईसीआई बैंक, आपको ढेर सारे बैंक्स यहाँ पर मिलेंगे पैसे लगाने के लिए। आईटीसी कितना बढ़िया प्रोडक्ट इनका आता है। इंडिया सीमेंट कितना बढ़िया, कितनी बढ़िया कंपनी है। इंडियन बैंक कितना बेहतरीन बैंक है, अभी रिसेंटली इलाहाबाद बैंक से इनका मर्जर भी हुआ है, ठीक है। इंडियन ऑयल सबसे बड़ा पेट्रोल पंप भारत में, और ढेर सारी ऐसी कंपनी आप देखते चलिए। ये लिस्ट अगर आप कहेंगे जागरण प्रकाशन, आपके पास न्यूज़पेपर आता होगा, ठीक। तो मैं आपसे रिलेशन की बात कर रहा हूँ कि आप कंपनियों से एक, एक, एक रिलेशन बनाने की कोशिश कीजिए कि मैं ये कंपनी लूँगा तो क्यों लूँगा। कुछ लोगों को ये वीडियो बोरिंग लग सकती है, लेकिन सोचिए इस वीडियो में कितना बड़ा क्रक्स आपके लिए छुपा है। अगर आपने इसकी रियलिटी को समझ लिया तो समझ लीजिए कि आपने बहुत बड़ा काम कर लिया। आगे बढ़ते हैं, एक कंपनी का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है जुबिलियन फूड वर्क्स। अगर, अगर आपने डोमिनोज पिज्ज़ा यूज़ किया होगा तो अब सोचिए कि यहाँ पर डायरेक्ट नाम नहीं है, लेकिन आपके लिए कंपनी अवेलेबल है। आपको पिज्ज़ा बहुत पसंद है या फिर आपको पिज्ज़ा का बिजनेस करना बहुत पसंद है, दोनों केसेस में आप ये STOCK ज़रूर खरीदोगे, क्योंकि अगर आपको लगता है कि आपको पिज्ज़ा पसंद है तो ऑफकोर्स सी बात है बहुत सारे लोगों को पिज्ज़ा पसंद होगा, और अगर बहुत सारे लोगों को पिज्ज़ा पसंद है तो आने वाले समय में पिज्ज़ा का जो बिजनेस है वो कमाल करेगा ही करेगा, है ना। अभी थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, हमने 250 कंपनियों को लगभग लगभग देख लिया है। उसके बाद अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा तेज़ी से चलेंगे। कोटक महिंद्रा बैंक कितना बेहतरीन बैंक है, हम आप सब जानते हैं, हम आपके शहर में ज़रूर होगा। एलआईसी का हाउसिंग फाइनेंस बिजनेस, ये प्राइवेट सेक्टर कंपनी है, एलआईसी की तरफ से कितनी बढ़िया है। उसके बाद एक बेहतरीन कंपनी आती है एल एन टी। एल एन टी कितनी बेहतरीन कंपनी है, हम आप आज, आज मतलब मैं आपसे कहता हूँ ऐसी कंपनियों पे आप रिसर्च कीजिए। एल एन टी कितनी बेहतरीन कंपनी है, अगर आपने पढ़ाई की है और आपको इस सेगमेंट से मतलब कंस्ट्रक्शन सेगमेंट से बहुत ज़्यादा लगाव है, या आप घर बनाने में या फिर इस तरीके का कोई बिजनेस करना चाहते हो तो आप एल एन टी में पैसा डाल सकते हो, अगर आपको स्कोप बढ़िया दिखता है। ल्यूपिन, हम आप सब दवा इसका इसकी दवा उपयोग ही करते हैं। लक्स कितनी बेहतरीन टेक्सटाइल सेगमेंट की कंपनी है, इसको देख लीजिएगा। मैस फाइनेंशियल ये भी बढ़िया है। और ऐसे आप कंपनियां ढूंढते चलिए। मारुति सुजुकी कार, क्या कहें इसके बारे में, तो कहने ही क्या है। आपको यहाँ पर मैरिको दिख रहा होगा, मैरिको क्या बनाती है, तेल वगैरह, कितने बड़ी बेहतरीन इनके प्रोडक्ट्स होते हैं। आपको पता है माइंड ट्री आईटी सेक्टर की कितनी बेहतरीन कंपनी है, एक बार सोच कर देखिए और रिसर्च करिएगा इन सब कंपनियों पे। मोतीलाल ओसवाल, जो लोग ब्रोकिंग इंडस्ट्री से जुड़े होंगे या फिर फाइनेंशियल मार्केट से जुड़े होंगे उनको पता होगा। एमसीएक्स अगर आपने अकाउंट खोला होगा स्टॉक मार्केट का तो फिर एमसीएक्स की इंपॉर्टेंस आप समझते होंगे अगर आप कमोडिटी वगैरह में ट्रेड करते हो तो, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब कुछ और अच्छे स्टॉक्स आ रहे हैं हमारे पास, कुछ सरकारी, कुछ प्राइवेट, और नेशनल एल्युमिनियम जैसी कंपनियां, फर्टिलाइजर्स वाली कंपनियां, बिजली वाली कंपनियां, ढेर सारी कंपनियां हमारे पास अवेलेबल हैं। अब आती है सबसे बेहतरीन कंपनी जिसकी मैं बात कर रहा था, नेस्ले इंडिया लिमिटेड। कितनी बेहतरीन कंपनी है, हम आप सोच भी नहीं सकते, और हम इसमें पैसा लगा पा रहे हैं, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात होनी चाहिए। उसके बाद चलते हैं नेटवर्क 18 मीडिया। आ, आपने न्यूज़ चैनल्स देखे होंगे नेटवर्क 18 के, अगर आप मनी कंट्रोल वगैरह यूज़ करते होगे नेटवर्क 18 है। रिलायंस ग्रुप का ये स्टॉक है, बेहतरीन है। नील कमल कुर्सी वगैरह आपने यूज ही किया होगा। Nippon life India asset management, Nippon का म्यूचुअल फंड अगर आपने खरीदा होगा तो वो भी अवेलेबल है। और आगे बढ़ते हैं, पीएनबी स्टॉक आपने नाम सुना ही होगा, उसमें कुछ कहने ही क्या है। आगे बढ़ते हैं, आगे अब एक और स्टॉक की यहाँ पर बात करेंगे, पेज इंडस्ट्रीज। अगर आपने जॉकी के प्रोडक्ट्स यूज किए होंगे तो कौन उनका ठेका इंडिया में मतलब उनके सेगमेंट का काम इंडिया में करता कौन है, तो वो है पेज इंडस्ट्रीज़। मतलब जॉकी अगर आपको एज अ ब्रांड पसंद है और उनके आने वाले समय में स्कोप को आप समझते हो तो आप कौन सा स्टॉक आकर खरीदोगे, पेज इंडस्ट्रीज़। आगे बढ़ते हैं, Petronet LNG oil and gas segment का बेहतरीन स्टॉक है। फिलिप्स कार्बन बेहतरीन स्टॉक, ये भी आपके लिए अवेलेबल है। पावर फाइनेंस बढ़िया स्टॉक है और सबसे बेहतरीन यहाँ पर आप देखिए पावर ग्रिड, यहाँ पर दूसरे चैनल पे हमने इसकी बात भी की थी अभी रिसेंटली, बहुत ही बेहतरीन सरकारी स्टॉक है, मस्ट यूज सर्विसेज में आता है। दूसरी चीज़ लगभग आपको सस्ते स्टॉक की रेंज में ये मिलता है, ये भी बहुत बढ़िया है। प्रॉक्टर एंड गैम्बल, इसकी बात क्या करें, मैंने आपसे बहुत पहले बताई हुई है बात। मैं इस वाले प्रॉक्टर एंड गैम्बल की बात कर रहा हूँ जो कंज्यूमर गुड्स में आता है। पंजाब नेशनल बैंक की बात हमने पहले ही की है, आरबीएल बैंक हो गया, ढेर सारे स्टॉक्स हैं आपके लिए अवेलेबल हैं। अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट स्टॉक्स पे आते हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज, रिलैक्सो, ये सब कि, कितने कमाल के स्टॉक हैं, आप एक बार सोच कर देखिए। रिलैक्सो हम सब यूज़ करते हैं ना इनके products, Reliance Industries, Jio, SBI card, credit card आप अगर आप यूज़ करते होंगे तो बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आपके पास एसबीआई का क्रेडिट कार्ड होगा, ठीक है। एसबीआई का लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस भी हमारे लिए अवेलेबल है, even SBI as a bank भी हमारे लिए अवेलेबल है, ठीक। और आगे चलते हैं तो बहुत सारे स्टॉक्स अभी ऐसे आएंगे जिनके हम नाम पहली बार सुनेंगे, लेकिन हमारे लिए बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस वो रखते हैं। जैसे कि स्टार सीमेंट, आप चेक कीजिएगा कि स्टार सीमेंट के कौन कौन से प्रोडक्ट्स हैं, आप कहेंगे कि वाओ इनके प्रोडक्ट्स तो हमने भी अपने घर बनाने में उपयोग किए हैं। सेल, ये बहुत ही बेहतरीन मेटल सेगमेंट की कंपनी है। भारत भारत की। और आगे चलते हैं तो सन टीवी नेटवर्क, ये बेहतरीन कंपनी ये भी है मीडिया एंड एंटरटेनमेंट से रिलेटेड। उसके बाद और आगे चलते हैं, टीसीएस अभी हमको शायद नहीं मिली है तो टीसीएस आ जाएगी। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, ये भारत की सबसे बड़ी टेक कंपनी है और एक समय इसका जो मार्केट कैप था वो रिलायंस से भी बड़ा था। और आईटी सेक्टर की एक और टाटा ग्रुप की कंपनी टाटा एलेक्सी, ये भी बेहतरीन परफॉर्मेंस करती है। इसके आप, इसकी, इसके आप चार्ट को जाकर देखिए और इनकी आज से पाँच साल छः साल पहले इनके रेवेन्यू को चेक कीजिए और आज के रेवेन्यू को चेक कीजिए, आपको पता चलेगा कि कैसे कंपनी ग्रो कर रही है, कैसे इसका स्कोप आने वाले समय में बढ़ सकता है। टाटा मोटर्स कौन नहीं जानता इस कंपनी को, टाटा स्टील कौन नहीं जानता। अब आगे आपको ये ज-, जो सारी कंपनियां यहाँ पर दिख रही हैं, अब आखिरी समय आ गया है। यस बैंक अभी रिसेंटली इसमें बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ है। विप्रो शेयर बाजार में पैसा बनाने वाली, अगर कुछ पंद्रह कंपनियों को मुझे नाम लिखने हों पिछले बीस पच्चीस तीस सालों में तो विप्रो उनमें से एक होगा। कितना कमाल का इसने फंड क्रिएट किया है हम आपके लिए, मतलब सौ दो सौ रुपये को इसने करोड़ में कन्वर्ट कर दिया है। ऐसे भी स्टॉक्स अवेलेबल हैं बाजार में। यस बैंक यहाँ पर भी रिसेंट डेवलपमेंट हुआ है। वॉकहार्ट फार्मा की ये भी बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। ये सब कंपनियों के नाम जो मैंने आपको बताए, इनका मतलब मैं जो भी कंपनी पर रुका हूँ जिसके मैंने नाम लिए हैं स्पेशली, मेरा उसमें इन्वेस्टमेंट करवाने का कोई इरादा नहीं है कि आप उस कंपनी में जाकर पैसे लगा दो। मेरा इरादा ये था, जैसे एक, एक कंपनी में मिस किया था एमआरएफ, ज़रूर बताना चाहिए था इसको। एमआरएफ बहुत बेहतरीन कंपनी है, चेक कीजिएगा या आप सब जानते ही होंगे। मेरा इरादा क्या था कि मैं आपको एक बार रिलेट करा पाऊँ कि होता क्या है आखिर बाज़ार में, है क्या बाज़ार में इस। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि पहला शेयर जब हम चूज़ करेंगे तो हम कहाँ से चूज करने जा रहे हैं, मैंने वो लिस्ट दिखाई आपको। अब ये लिस्ट की कितनी बड़ी इंपॉर्टेंस है वो आप बाद में समझोगे। मैंने आपको 500 स्टॉक्स की लिस्ट दिखाई, यही स्टॉक्स 5000 भी हो सकते थे, लेकिन उसकी कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि मैंने आपके लिए टॉप 500 स्टॉक्स सेलेक्ट किए हैं इंडिया के। आपको अगर इनमें से कोई बिजनेस नहीं पसंद आया तो 5000 में से भी नहीं पसंद आने वाला है। इनमें से कौन सा बिजनेस आपको पसंद है, कौन सा सेगमेंट आपको पसंद है, ये आप हमें बताएंगे, अच्छा लगेगा। कोई सवाल सुझाव हो तो Nifty India dot in at Gmail dot com पर मेल कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद, पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, अगर चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी अब जाते जाते आपको कुछ रिमार्क मैं दे, दे देता हूँ, एक रिवीजन टाइप की चीज़ कर देता हूँ कि मा-, बाज़ार में आइए, बाज़ार में अगर आप आए हो तो दो बा-, दो बातें याद रखना। पहली चीज़, आप क्या लेने जा रहे हो, ठीक है, आप क्या लेने जा रहे हो और कब लेने जा रहे हो। मैं यहाँ पर क्यों, क्यों नहीं लगाया, क्यों इसलिए नहीं लगाया क्योंकि आप इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए, लिए ही आए हो यहाँ पर। ऑफकोर्स सी बात है, आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, क्या लेने जा रहे हो, आपको सबसे बड़ा फोकस इस पर रखना है। ध्यान दीजिएगा, क्या लेने जा रहे हो सबसे बड़ा फोकस आपका इस पर, इस पे रहेगा। उसके बाद कब लेने जा रहे हो, कब का मतलब स्टॉक मार्केट में दो फेज होते हैं। एक होता है कि स्टॉक आपके लिए सस्ता अवेलेबल है, यहाँ पर कुछ गलत न्यूज आई होगी, कुछ बुरी सिचुएशन चल रही होगी देश में या कम पर्टिकुलर उस कंपनी में। दूसरी चीज़ महंगा, महंगाई, महंगा का मतलब स्टॉक अभी महंगा है। जैसे कि आ, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, कोई एक बेसिक सा STOCK ले लेता हूँ, जैसे कि एमआरएफ। ठीक, एक STOCK ये भी अवेलेबल है पचास हज़ार रुपये पे एक समय चल रहा था और एक समय ये अस्सी हज़ार पे चल रहा है। अब बताइए अस्सी हज़ार पे ये महंगा है और पचास हज़ार पे आपको एवरेज वैल्यू पे मिल रहा है। अगर यही STOCK आपको चालीस हज़ार पे मिले तो आप सस्ता समझ के खरीदोगे? जी हाँ, कम से कम इसके कंपैरिजन में आधे दाम पे मिल रहा है, मिल रहा था अभी रिसेंटली अगर मैं बात करूं तो सोचिए इसके कंपैरिजन में आपको आधे दाम पे मिल रहा था, यानी कि ऊपर से पचास परसेंट की गिरावट के साथ आपके सामने STOCK अवेलेबल था एमआरएफ का। लेकिन अगर आप एमआरएफ अस्सी हज़ार पे खरीदोगे, आपने क्या खरीदा? महंगा खरीदा। तो आपने कब खरीदा वो गलत काम कर दिया। क्या खरीदा वो तो अच्छी चीज़ थी कि आपने अच्छी चीज़ खरीदी, लेकिन कब खरीदी ये गलत चीज़ खरीद ली। ठीक, अब कोशिश करूंगा ये कब खरीदा जाता है STOCK, कब खरीदना चाहिए STOCK, इस पर अगली वीडियो आए। आप लोग बताइएगा कि अगली वीडियो का टॉपिक कौन सा होना चाहिए, आपको कौन सी जानकारी चाहिए। मैंने आपको अपनी तरफ से एक बेसिक वीडियो दी कि किस तरीके से आप स्टॉक्स को ढूंढ सकते हो, किस तरीके से आप खुद से एक मतलब होता है ना कि एक लिमिट सेट, सेट कर सकते हो कि मैं चूज़ करूंगा तो वही STOCK जो मुझे पसंद होगा, कब खरीदना चाहिए वो भी बताऊंगा, कौन सा STOCK अच्छा होता है, क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं, ढेर सारे पैरामीटर्स होते हैं। जैसे कि मैं STOCK को लगभग सात से आठ, आठ पैरामीटर्स पे चेक करता हूं। दूसरे वाले चैनल पे कई बार इसका एक्सप्लेनेशन भी किया हूं। और अगर जानना हो कि मुझे इन पाँच सौ में से कौन से पचास स्टॉक्स अच्छे लगते हैं या फिर कौन से तीस स्टॉक्स अच्छे लगते हैं, आप दूसरे चैनल को ज़रूर विजिट करके उस पर देखिएगा, वीडियोस अवेलेबल हैं। डबल आई स्पेशल वीडियोस के नाम से प्लेलिस्ट है, वहां पर आप जाकर चेक कर सकते हो। ये वीडियो कैसी लगी आप बताइएगा ज़रूर। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।